Hello friends, good morning everyone. You are most welcome and welcome on Focus on Target with Richa ma'am. आज मैं आपके लिए spelling error लेकर आई हूँ। पिछले लास्ट टू वीडियोस में हमने सेवेंटी फाइव स्पेलिंग को डिस्कस कर लिया, तो उससे आगे की हम स्पेलिंग को डिस्कस करेंगे। टोटल फर्स्ट वीडियो में फिफ्टी एंड ट्वेंटी फाइव, नेक्स्ट है अब ट्वेंटी सिक्स से स्टार्ट करेंगे हम और देखेंगे कौन सी स्पेलिंग क्या होती है। So let's begin. First spelling है हमारी बजटरी। बजटरी की स्पेलिंग बतानी है आपको कि करेक्ट क्या होती है। चलो पहले देखते हैं क्या होती है। बजट की लिख लो सबसे पहले, B U D G E T और ए आर वाई, ओके, बज बजट और ए आर वाई जोड़ लो उसमें, तो क्या हो गया, बजटरी हो गया, यानी कि बजटीय जिसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बजटीय। ओके, सो देखते हैं कौन सा ऑप्शन का होगा। B U D G E T A R Y, correct answer हमें मिल गया। फर्स्ट आंसर ही हमारा क्या हो गया, करेक्ट है। ठीक है, बाकी ये इसमें ए ऐड नहीं किया, इसमें ई ऐड कर दिया है और इसमें डी नहीं बनाया, तो ये तीनों रॉन्ग हो गई। तो करेक्ट आंसर हो गया हमारा ए। नेक्स्ट वन, पैरालाइल पैरालाइल की स्पेलिंग बतानी है हमें। तो सबसे पैरेलल की स्पेलिंग लिख लेते हैं, P A R A L L और ई डी ऐड कर देना है। ठीक है, पैरेलल बार फिर से लिखते हैं, P A R A L L E L E D. ठीक है, अब देखते हैं कौन सा करेक्ट हो गया। और पैरेलल मीन्स होता है समानांतर, P A R A L L होता है पहले नंबर। ठीक है, उसके बाद सिंगल एल, पहले डबल एल, इसमें डबल कर दिया, ये भी रॉन्ग गया। तो P A R A L L E L E D, ये हमारी करेक्ट आंसर हो गई। ठीक है, P A R A double L E L E D, और इसमें डबल आर कर दिया तो ये रॉन्ग हो गया। ठीक, नेक्स्ट वन आगे देखते हैं। अरेंजमेंट की स्पेलिंग बतानी है आपको। अरेंजमेंट की क्या होती है, A double R A N G E M E N T, arrangement means क्या होती है? व्यवस्था, ठीक है। आपका अरेंजमेंट कैसा है, व्यवस्था कैसी है। अब देखते हैं, ए आर सिंगल वर्ड दिया, ये रॉन्ग हो गया। A double R A N G E M E N T हमारा करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन बी। इसमें क्या किया, इसमें ई ऐड नहीं किया, ये रॉन्ग हो गया। इसमें डबल आर नहीं बनाया, ये भी रॉन्ग हो गया। So correct answer B. Next one, cemetery की स्पेलिंग बतानी है, तो क्या होती है वो? C E M E T E R Y, cemetery में होता है कब्रिस्तान। क्या होता है? कब्रिस्तान, ठीक है। अब इसको देखते हैं क्या करेक्ट है। C E M E T E नहीं बनाया इसलिए ये रॉन्ग है। C E M E T E R Y, yes, ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया बी। इसमें ई नहीं होगा और डबल एम नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट वन, वेटनरी की बतानी है स्पेलिंग आपको, वो क्या होती है? जैसे कि V E T E R I N A R Y, means क्या होता है? वेटनरी मीन्स होता है पशु चिकित्सा, यानी कि पशुओं का इलाज कहते हैं जिसे हम। तो हमारा ऑप्शन देखते हैं कौन सा करेक्ट है। वी ई टी ई नहीं बनाया, ये रॉन्ग है। वी ई टी ए नहीं होता है। B E T E N I नहीं, आर आई होता है। और करेक्ट ऑप्शन है हमारे इधर दिया है वो है B E T E R I N A R Y, yes, ये हमारा करेक्ट आंसर हो गया, पशु चिकित्सा। नेक्स्ट वन, ल्यूरेट की स्पेलिंग बतानी है करेक्ट। चलो राइट करते हैं। वो क्या है? L A U R E A T E, means क्या होता है? पुरस्कार विजेता, जैसे पोइट लॉरेट होते हैं। अभी इसमें करेक्ट देखना है। L A U R I नहीं है, L A U R E A तो सही है, लेकिन इसमें ई की कमी है। L A U R E A T E, ये करेक्ट आंसर हो गया। और ये आई है तो ये तो रॉन्ग हो गया, ठीक है। So option C. Next one, commander की स्पेलिंग बतानी है, तो देखते हैं सबसे पहले C O double M A N D E R, commander means क्या होता है? सेना अध्यक्ष, ठीक है, सेना अध्यक्ष।
चलो देखते हैं क्या है। सी ओ डबल एम नहीं बनाया, C O double M A N D E R, yes, यही क्या मिल गया हमें, करेक्ट आंसर हमारा हो गया। नेक्स्ट वन देखते हैं, ट्रैंक्विलिटी। ट्रैंक्विलिटी की करेक्ट स्पेलिंग बतानी है। चलो देखते हैं, T R A N Q U, ठीक है, फिर आई और एल I double L बनाना है और I T Y, tranquillity means होती है शांति। क्या होता है? शांति। चलो देखते हैं ऑप्शन हमारा, T R A N Q U I double L A I T Y, या T R A N Q U I double L I T Y, यह समय करेक्ट आंसर मिल गया, ऑप्शन ए ही करेक्ट है। ठीक है, इसमें ए कर दिया, इसमें भी क्या डबल एल नहीं बनाया, इसमें भी डबल एल नहीं बनाया, तो ऑप्शन हो गया ए सही हो जाएगा। एलिट्रेशन की बतानी है हमें स्पेलिंग, एलिट्रेशन की क्या होती है, ठीक है, तो वो देखते हैं। ए डबल एल होता है, I T E R A T I O N, alliteration means होता है अलंकार। ठीक है, अब देखते हैं तो इसमें क्या है, डबल एल होगा, ये इसलिए करेक्ट नहीं है। Double L A double L I T E R A T I O N, यह समय करेक्ट आंसर मिल गया, ऑप्शन बी करेक्ट है। और इसमें क्या है, इसमें ई नहीं बनाया है, इसमें डबल एल, इसलिए रॉन्ग है ये दोनों। चलो आगे बढ़ते हैं। कॉफ़ी की स्पेलिंग बतानी है, तो कॉफ़ियर की क्या होती है पहले देखते हैं। सी एच ए यू होता है, फिर डबल एफ होता है और फिर ई यू आर होता है। कॉफियर मीन्स होता है मोटर चालक। ठीक है, क्या होता है, मोटर चालक। तो अभी हम देखते हैं option C H A U double F नहीं है, इसमें C H A U double F E U R होता है ये। सी एच ए यू इसमें सिंगल एल कर दिया और इसमें करेक्ट ऑप्शन हमारा हो जाएगा तो option D, C H A U double F E U R, okay, motor चालक। ये एग्जाम में आई भी थी एक बार दो हज़ार सोलह में। अब हमें नेक्स्ट बतानी है रीमैन्यूरेशन की स्पेलिंग बतानी है, तो R E M U N E R A T I O N, ठीक है, रीमैन्यूरेशन ये स्पेलिंग। अभी इसमें इसका मीन क्या होता है, इसका मतलब होता है पारिश्रमिक, यानी कि जो भी आपने काम किया उसके बाद आपको जो वेतन मिलता है उसे बोलते हैं। तो चलो देखते हैं करेक्ट कौन सा है। R E M U N N E होना चाहिए, तो ये रॉन्ग हो गई। R E M U N E नहीं बनाया, आर ई एम यू, अरे नीरेशन, ये तो रॉन्ग ही है। चलो इसमें देखते हैं, R E M U N E R A T I U N, yes correct answer हो गया option D. Next one commitment की बतानी है। चलो पहले कमिट की स्पेलिंग लिख लो, C O double M I T हो गया कमिट। अब उसमें क्या ऐड कर देना, मेंट, एम ई एन टी, ठीक है। तो कमिटमेंट मीन्स क्या होता है, प्रतिबद्धता, यानी कि जो भी आपने कोई वादा किया हो उस पर टिके रहना प्रतिबद्धता कहलाता है। चलो देखते हैं ऑप्शन कौन सा करेक्ट होता है। सी ओ डबल एम होना चाहिए, सी ओ डबल एम होना चाहिए, डबल टी कर दिया, डबल एम नहीं होता है वो तो, लेकिन डबल टी नहीं होता है। अब ये ऑप्शन देखते हैं D, C O double M I T M E N T, okay, तो करेक्ट ऑप्शन हो गया हमारा डी। नेक्स्ट वन फुलफिल की स्पेलिंग बतानी है। फुलफिल क्या होता है, पहले लिखते हैं फुल की एफ यू एल और fill F I double L, okay, ध्यान रखना यहाँ सिंगल सिबल यहाँ पर डबल एल बनाना है। और फुलफिल मीन्स क्या होता है, पूरा होना, करना, पालन करना किसी चीज़ का। तो जैसे F U L double L नहीं होगा, पहले सिंगल एल होगा, उसके बाद इसमें डबल एल नहीं किया तो सी ऑप्शन देखते हैं, F U L F I double L, ये हमारा करेक्ट हो गया, ठीक है, ये भी रॉन्ग है। नेक्स्ट वन बढ़ते हैं, गैनोलॉजी की स्पेलिंग बतानी है। गैनोलॉजी की होती है जी ई, ध्यान रखना है इसमें बहुत ई और ए में बहुत कंफ्यूजन होता है। G E N E A L O G Y, genealogy means होता है वंशावली, क्या होता है, वंशावली, ओके। नेक्स्ट देखते हैं अब इसमें क्या है, जी ई एन ई एल ओ, ये ए नहीं बना है इसमें, G E N E A L O G E, यही हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया। इसमें भी ओ कर दिया, इसमें क्या, इसमें ई नहीं है बनाया, ठीक है, इसलिए रॉन्ग है। तो अब देखते हैं नेक्स्ट वन, डिफेंडेंट की स्पेलिंग बतानी है, पहले डिफेंड की स्पेलिंग लिख लें, D E F E N D, defend हो गया। अब आंट की स्पेलिंग सबको आती है चींटी की, तो आंट की लिख दो ए एन टी, डिफेंडेंट, ठीक है। डिफेंडेंट मीन्स क्या होता है, सिर्फ प्रतिवादी, ठीक है। अब देखते हैं ऑप्शन क्या करेक्ट है, D E F E N D A N T S, यही हमारा करेक्ट हो गया, ठीक है। इसमें ई नहीं होगा, इसमें ए यहाँ पर कर दिया और इसमें तो दोनों ही जगह रॉन्ग है, एक इधर, ठीक। नेक्स्ट वन, रिकमेंड की स्पेलिंग बतानी है, तो आर पहले रिकमेंड की लिख लें, R E C O double M E N D, recommend. ध्यान रखना आर ई सी ओ और double M E N D, N जोड़ देना, ठीक है। आप देखते हैं इसमें क्या है, R E C O double M A नहीं होता है, R E C O double M E N D, yes यही करेक्ट हो गया ऑप्शन बी। डबल सी नहीं है और इसमें तो एम ही नहीं बना है, ठीक। चलो नेक्स्ट वन देखते हैं, बेस्ट वर्सटाइल की स्पेलिंग बतानी है, वर्सेटाइल की वो देखते हैं, V E R S A L I T E T I L E, versatile की बतानी है, ठीक है। तो देखते हैं वर्सेटाइल मतलब बहुमुखी प्रतिभा संपन्न, जिसमें बहुत सारे गुण हों, ठीक है। वी ई होना चाहिए था, ये रॉन्ग हो गया, B E R S S A होता है, उसके बाद V E R S A L नहीं sorry T I L E, versatile, ठीक है, ये करेक्ट ऑप्शन हो गया सी, ये तो रॉन्ग ही है। नेक्स्ट वन देखते हैं, करस्पॉन्डेंट की स्पेलिंग बतानी है, तो पहले लिखते हैं करस्पॉन्डेंट की C O double R E S, correspond P O N फिर dent D E N T, D E N T, correspondent means होता है संवाददाता, ओके। देखते हैं ऑप्शन क्या करेक्ट है, C O R E P O N तो ठीक है, लेकिन ए नहीं होगा यहाँ पर, सी ओ आर ए गलत है, C O R A C O double R E S P O N D E N T, yes यही करेक्ट हो गया हमारा option D. Next one ominous की बतानी है, ओमिनस होती है, सबसे पहले लिखते हैं ओ एम आई, ठीक है, N O U S, ominous means होता है अमंगल, क्या होता है, अमंगल, ठीक है। अब देखते हैं करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो गया, ओ एम आई होता है इसलिए ये रॉन्ग है, इसमें O M I N O U S यही हमारा करेक्ट हो गया, ठीक है, ई नहीं होगा और डबल एल नहीं होगा। नेक्स्ट वन आगे बढ़ते हैं, स्टोना स्टोग्राफ सॉरी स्टेनोग्राफर के एग्जाम में नाइनटीन नाइन्टी फोर में आया था। ये मैथमेटिक्स की स्पेलिंग देखते हैं, Mathematics, M A T H E M A T I C S, mathematics means होता है गणित, सबको पता है। लेकिन कभी कभी हम बस एक मिस्टेक करते हैं इसमें, वो ई की करते हैं। हम मैथ की लिख देते हैं, मैटिक्स की लिख देते हैं, लेकिन ई को, ये ई का ही मिस्टेक इसमें आता है, ठीक है। देखो M A T H E E, ये यहाँ रॉन्ग कर दिया, एम दोनों जगह यहाँ ई होना चाहिए था, एम ए यहाँ पर भी ई होना चाहिए, तो M A T H E M A T I C S, yes correct हो गया option D. Next one, financier की स्पेलिंग बतानी है, तो वो वाले राइट करते हैं, M I N A N C I E R, ठीक है। ये ध्यान रखना कि जो मोस्टली स्पेलिंग जब भी आती है तो इसमें यहाँ पर कन्फ्यूजन होता है, मैं कि पहले ई आएगा आई आएगा, इसको ध्यान रखना है, ठीक है। अभी चलो देखते हैं फाइनेंशियर मीन्स क्या होता है, कोषाध्यक्ष। एफ आई डबल एम नहीं, सॉरी डबल एन नहीं होता है, F I N A N C I E R S, यही हमारा करेक्ट ऑप्शन हमें मिल गया, ऑप्शन बी। इसमें आई नहीं बनाया और इसमें क्या किया, हाँ ये देखो यही आ गया ना, ई पहले बना दिया इसमें ऑप्शन डी में, इसलिए वो रॉन्ग है। नेक्स्ट वन, कमिट की स्पेलिंग, कमेटी की स्पेलिंग बतानी है। कमेटी की तो कई बार बता चुकी हूँ मैं, अभी तक तो याद भी हो गई होगी, ठीक है। C O double M I double T और डबल ई होता है, ठीक है। तो सब जगह डबल एम, मतलब सभी जगह डबल आता है जो भी है, ये डबल टी डबल ई और डबल एम, ठीक है। अब देखते हैं, इसमें सिंगल एल है इसलिए रॉन्ग है, इसमें डबल टी नहीं बनाया, इसमें डबल एम नहीं बनाया, और इसमें क्या है, ये करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा D, C O double M I double T double E. Okay, next one, dinosaurs की स्पेलिंग बतानी है। चलो देखते हैं पहले क्या होती है, डी ए एन, ठीक है। उसके बाद S E U S E, इसका मीनिंग होता है नर, जो ना, नाचने मतलब नृत्य करने वाली होती है नर्तकी, उसे बोलते हैं। आप चलो देखते हैं क्या है ऑप्शन। <clears throat> डी ए एन एस, पहले ई बनाना है उसके बाद यू बनाना, तो इसलिए ये रॉन्ग है। डी ए एन एस ये भी रॉन्ग है, ई यू ई होना चाहिए था, D A N S E U S E, यही करेक्ट हो गया हमारा। इसमें एक और सी कर दिया इसलिए रॉन्ग है। चलो नेक्स्ट स्पेलिंग देखते हैं।
एटिकेट की। तो एटिकेट की क्या स्पेलिंग है? ई राइट करते हैं, ई डबल टी नहीं होता है, पहले सिंगल टी और फिर उसके बाद Q U E double T E, ठीक है। तो अब चलो देखते हैं, और इसका मीनिंग होता है शिष्टाचार। E T I Q U I double T नहीं बनाया तो इसलिए ये रॉन्ग हो गया। T I Q U E double T E, यही हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया बी। इसमें डबल टी कर दिया इसलिए रॉन्ग है, इसमें भी डबल टी इधर पहले बना दिया इसलिए भी रॉन्ग है। सो करेक्ट ऑप्शन बी हो गया हमारा। नेक्स्ट देखते हैं ओवरलैप्ड। पहले ओवर की स्पेलिंग लिख लेते हैं और lapped, L A double P E D, okay, over और लेफ्ट। ओवरलैप्ड का मतलब होता है एक वस्तु का दूसरी वस्तु से कुछ अंश को ढक लेना, जैसे कि मतलब एक वस्तु जैसे टेबल है उसके ऊपर थोड़ा सा किसी चीज़ से उसे ढक देना, चेयर के कुछ पार्ट को किसी चीज़ से ढक देना, ठीक है, उसे कहते हैं ओवरलैप्ड। तो हमारा ऑप्शन देखते हैं क्या इसमें करेक्ट है। O V E R L A double P E D, yes, हमें पहला ही आंसर करेक्ट मिल गया, ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। इसमें पी नहीं बनाया डबल, इसमें भी डबल पी नहीं बनाया और ए बी की भी रॉन्ग है और डबल पी इसमें भी नहीं है, इसलिए रॉन्ग और ई भी बना दिया। सो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। आई होप आज का सेशन आपने बहुत इंजॉय किया होगा और बहुत इंपॉर्टेंट स्पेलिंग को कंप्लीट भी किया होगा, ठीक है। आगे अगर आपने लास्ट वीडियोस को नहीं देखा हो, लास्ट सेशन को अटेंड नहीं किया हो, तो आप प्ले लिस्ट में जाकर उसको चेक कर सकते हैं और देख सकते हैं, ताकि आपकी कोई भी स्पेलिंग मिस ना हो और आपके एग्ज़ाम में आपको कोई परेशानी ना हो। तो आई होप आपको सेशन पसंद आया हो तो सेशन को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब भी करें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको आने वाली वीडियो का सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखने, अपनी फैमिली का और अपने पेरेंट्स का। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।